हेलो फ्रेंड्स, ये हमारा hot air based BGA rework station है, जिसका मॉडल नंबर है आर थ्री एट सिक्स ज़ीरो। ये मॉडल जो है काफ़ी कॉम्पैक्ट है और जो हमारा पीसीबी रहता है उसमें जो स्मॉल स्मॉल आईसीज रहती है, जैसे कि रैम है, ये ईएमएमसी है, अदर पावर आईसीज है, या तो कोई भी ऐसे छोटी बीजीए आईसी है, उसके लिए बहुत ही यूज़फुल मशीन है, जिसको हम बहुत एक्यूरेटली निकाल सकते हैं विदाउट एनी डैमेज, और आसपास के जो भी कंपोनेंट है वो भी डिस्टर्ब नहीं होते। वो प्रकार से इसका यूज़ करके हम आईसीज को ऑपरेट कर सकते हैं, जो कि हम मैन्युअली करने जाते हैं हॉटगन से तो कभी आसपास के कंपोनेंट या तो ये आईसी खुद डैमेज हो जाती है। तो ये रिवर्क स्टेशन की मदद से हम बहुत इजीली बीजीआईसी को निकाल सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे हॉटगन दिया हुआ है, जिसको यहाँ पे वर्टिकली माउंट किया है। इसके साथ में सोल्डरिंग आयरन भी आता है और इसको हम पावर ऑन करके देखते हैं। अभी पावर ऑन करने के बाद यहाँ पे जो स्क्रीन है वहाँ पे तीनों हीटर के टेम्परेचर डिस्प्ले हो गए, जिसमें यहाँ पे ये हॉट प्लेट दिया गया है, जिससे कि पीसीबी को हम प्री हीट करेंगे। यहाँ पे हॉट गन दिया हुआ है, उसका टेम्परेचर जो है वो यहाँ पे फर्स्ट में दिखेगा, यहाँ पे दिखेगा आईआर प्लेट्स, यानी कि ये जो हॉट प्लेट है उसका टेम्परेचर यहाँ पे दिखेगा, और ये सोल्डरिंग आयरन है उसका टेम्परेचर यहाँ पे डिस्प्ले होगा। उसके टेम्परेचर को इंक्रीज और डिक्रीज करने के लिए बटन्स दिए गए हैं, इंडिविजुअल बटन्स दिए गए हैं। स्विच ऑन करने के लिए यहाँ पे हॉट एयर का स्विच दिया है, यानी कि ये हॉट गन जो है उसको ऑन करने का लिए स्विच दिया हुआ है। यहाँ पे ये आईआर प्लेट्स, ये हॉट प्लेट है उसको ऑन करने के लिए स्विच दिया गया है, और ये सोल्डरिंग आयरन के लिए स्विच है। सो फ्रेंड्स, ये जो है सारा तीन हीटर से ऑपरेट होता है ये मशीन, आईआर प्लेट, ये हॉट गन और सोल्डरिंग आयरन स्टेशन। सो यहाँ पे ये एयर का फ्लो मेंटेन करने के लिए उसका रेगुलेटर दिया गया है, जिससे कि हॉट गन का एयर फ्लो कंट्रोल कर सकते हैं। ये मूवेबल प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर आप पीसीबी माउंट करके पीसीबी की साइज़ के हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैं अभी आपको एक प्रैक्टिकल आईसी निकाल के दिखाता हूँ। जैसे ये एक टीवी का मदरबोर्ड है, इसमें यहाँ पे ईएमएमसी लगी हुई है, ईएमएमसी आईसी, जो कि अभी काफ़ी ईएमएमसी ऑपरेशंस की ज़रूरत पड़ती है टीवी बोर्ड में। तो ईएमएमसी हम इसके ऊपर निकालते हैं। पहले पीसीबी को यहाँ पे माउंट कर देते हैं।
और जहाँ पे ये आईसी रहती है वहाँ पे हॉट गन ऐसे सेट कर दिया है। और इसको हम अप डाउन भी कर सकते हैं, ये अप और डाउन भी कर सकते हैं। तो हाइट जो है वो नॉर्मली सेट कर लेनी है। अब ये पोजीशन सेट हो गई है पीसीबी की। तो सबसे पहले ये हॉट प्लेट स्टार्ट करेंगे। उसके लिए ये मेरे बटन ऑन करने से यहाँ पे टेम्परेचर डिस्प्ले होगा। ये करंट टेम्परेचर है 115, इसको हम 300 पे सेट किया हुआ है। आईआर प्रीहीट प्लेट को 300 पे सेट किया हुआ है, उसको हम यहाँ से इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। तो नॉर्मली इसको 300 पे रखेंगे तो हमारा काम जो है वो एक्यूरेटली हो जाएगा। तो अभी जैसे देख रहे हैं अब ये कि आईआर हीट प्लेट का टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज़ होने लगा है। तो अभी ये प्री हीट प्लेट जो है वो 300 डिग्री हीट हो गई है, यानी कि पीसीबी अभी हीटेड है। तो अभी इस टाइम पे हीटर को थोड़ा दूर करके आईसी के ऊपर हम flux अप्लाई कर देते हैं। ऊपर की तरफ और साइड में flux अप्लाई कर देना है और वापस हॉट गन को वहाँ पे सेट कर दिया। और ये हॉट एयर का बटन जो है उसको ऑन करने से यहाँ पे हॉट गन का जो टेम्परेचर है वो डिस्प्ले करेगा। उसको डिक्रीज इंक्रीज करने के लिए ये बटन दिया है, हम इसको 320 पे सेट कर देते हैं, क्योंकि टेम्परेचर जो है वो तुरंत जो है वो इंक्रीज हो जाएगा, पर बहुत ही यूनिफॉर्मली हीट होगा, जिससे कि आईसी या तो पीसीबी जो है वो डैमेज नहीं होगा। इसको ट्वीज़र से हम चेक कर सकते हैं कि आईसी जो है वो रिलीज़ हुई कि नहीं। कुछ देर इसको चलने देंगे और जैसे ही आईसी रिलीज़ होती है उसको हम पिक कर सकते हैं।
अभी आईसी जो है वो रिलीज़ हो गई है। तो ट्वीज़र से देखने से पता चलता है कि आईसी जो है वो रिलीज़ हो गई है। तो अभी हॉट गन को बंद करके हम आईसी को ट्वीज़र से पिक कर सकते हैं। हम देख सकते हैं कि आईसी जो है वो रिमूव हो गई। तो इस प्रकार से हम कोई भी आईसी जो है, जैसे ये रैम है, ये ये पावर आईसीज है, ये दूसरी जो बीजी आईसी रहती है, प्रोसेसर वगैरह रहते हैं, उसको हम निकाल सकते हैं विदाउट एनी डैमेज। उसके लिए ये जो हॉट गन के आगे की नोज़ल है उसको अलग अलग साइज़, आईसी के साइज़ के हिसाब से वहाँ पे आ, सेट करना है, नोज़ल लगाना है, और जो भी आईसी की साइज़ है वो हिसाब से हम उसको ऑपरेट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ये जो BGA rework station है वो काफ़ी कॉम्पैक्ट है और हमारे जो छोटे ऐसे बोर्ड रहते हैं उसमें आने वाली पावर आईसीज या दूसरी छोटी छोटी आईसी के लिए बहुत ही बेहतरीन है, जिससे हम कंफर्टेबली काम कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे नीचे दिए गए नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं और इसी तरह से नए टेक्निकल वीडियोस की जानकारी के लिए आप हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.